इसका नाम corn cheese ball नहीं होना चाहिए, कॉर्न चीज़ बॉम्ब होना चाहिए, क्योंकि इसकी फिलिंग में चीज़ है, अंदर चीज़ है, आउटर कवर में चीज़ है, चीज़ ही चीज़ है। Welcome to foodboat by_nidhi। आज हम बनाएंगे एकदम टेस्टी और एकदम परफेक्ट corn cheese ball की रेसिपी। तो पहले चीज़ से लोडेड एक फिलिंग बना लेते हैं, जिसमें हमने ऐड किया है कॉर्न और कैप्सिकम। इसमें हम ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करने वाले हैं ginger and green chilli paste. इसमें ऐड करेंगे ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, चाट मसाला और बहुत सारा चीज़। चीज़ की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट हम ऐड करेंगे सॉल्ट और हमारी ये फिलिंग बनके रेडी है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पे हमने mozerrela cheese का यूज़ नहीं किया है, हमने प्रोसेस चीज़ ही यूज़ किया है, तो आप वही यूज़ करिएगा। हमने यहाँ पे पोटैटोज़ को अच्छे से बॉईल कर लिया है। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और इसे पील करेंगे और फिर इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। अब बनाते हैं एक पोटैटो की फिलिंग। यहाँ पे हमने ऐड किया है पोटैटो। ये पोटैटो वाला जो फिलिंग है ना, ये हमारा फिलिंग नहीं है, एक्चुअली हमारा आउटर कवर रहेगा। इसमें ऐड करेंगे कोरिएंडर, बहुत सारा चीज़, नमक। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर ग्रीन चिली का ये पेस्ट, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसे मिस मत करिएगा, क्योंकि जब चीज़ पिघलता है ना, ब्रेड क्रम्स होगा तो वो एकदम अच्छे से बाइंड देगा, वरना आपका corn cheese ball फूट भी सकता है। तो प्लीज़ ये बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा और ब्रेड क्रम्स ज़रूर से ऐड करिएगा। और एक अच्छा सा हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो कितना अच्छा हमारा पोटैटो का ये आउटर कवर बन चुका है। अब हमें क्या करना है ना, इसे मैश करके हमने बना लिया, इसे हमें फाइव टू टेन मिनट्स तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब हम छोटा सा एक बॉल इसमें से कट कर लेंगे और हम जैसे पराठे की स्टफिंग करते हैं ना, बस उसी तरीके से बीच में थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसमें हम गैप बनाएंगे और इसी गैप में हम ऐड करेंगे हमारे कॉर्न चीज़ की फिलिंग। और वो ऐड करने के बाद में हम इसमें ऐड करेंगे और एक्स्ट्रा चीज़। देखिए यहाँ पे हमने चीज़ को छोटे-छोटे क्यूब में कट किया, अगर आप चाहे तो आप ग्रेट भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसे हम बीच में ऐड करेंगे, अच्छे से इसे सर्कल करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टिप है, कहीं से भी ये पोटैटो का जो आउटर कवर है वो कहीं से भी ओपन नहीं होना चाहिए, एकदम अच्छे से इसे बंद करिएगा। ऐसे करते हुए हम सब बॉल बना लेंगे और साइड में रख देंगे। उसके बाद जो स्टेप है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ उस पर ध्यान दीजिएगा। और एक बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो ना तो प्लीज़ हमारा चैनल लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
हम पोटैटो के आउटर कवर में ये मिक्सचर डाल के इसे अच्छे से, एकदम अच्छे से क्लोज़ कर लेंगे। ऐसे करते हुए सब बॉल्स को हम साइड में रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में ऑयल ऐड करेंगे और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। ये काफ़ी हैवी होता है और बहुत टेस्टी भी होता है, तो आप इसे स्टार्टर की तरीके से या फिर इवनिंग स्नैक्स में भी इसे अच्छे से बना सकते हो। अब हम यहाँ पे मैदा लेंगे, इसमें पानी डालेंगे और इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। इतना स्मूथ कि इसमें अच्छे से ड्रिप होना चाहिए। फिर इसमें हम अपने सब बॉल्स डालेंगे और इसमें अच्छे से हम मैदे से कोट कर लेंगे। और फिर हम क्या करेंगे, उसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे और इसे अच्छे से कवर कर लेंगे। मैदे का स्लरी से भी आप अच्छे से कवर करिएगा, फिर ब्रेड क्रम्ब से भी आप अच्छे से कवर करिएगा। ऐसे करते हुए सब बॉल्स को हम अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब भी आप इसे डीप फ्राई करना चाहते हो, याद रखिए कि तेल एकदम अच्छे से गर्म होना चाहिए। बिल्कुल भी ठंडा तेल में इसे मत डालिएगा, वरना फूट भी सकता है। और आप देखेंगे ऐसे करने से आपका ये corn cheese ball बहुत ही क्रंची बनेगा, तो ये बात ज़रूर से ध्यान रखिएगा। इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देंगे और हाँ, इसका टेम्परेचर कम ही रखिएगा, वरना चीज़ अंदर से बर्स्ट नहीं होगा। और ऐसे करते हुए हम सब corn cheese ball को अच्छे से तल लेंगे। इसे डेकोरेट करेंगे कोरिएंडर लीव्स और बहुत सारे चीज़ के साथ। चीज़ से एकदम भरपूर और एकदम ज़्यादा लोडेड corn cheese ball. और हमारा corn cheese ball बनके रेडी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो प्लीज़ हमारा चैनल लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आपको ये रेसिपी कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।